यह फ्रीज से निकले हुए तीन तार होते हैं जैसे कि देखें दो तार इसमें थर्मो इस्टेट का होता है जिसमें एक थर्मो इस्टेट का इन और एक थर्मो इस्टेट का आउट होता है और एक बल्व का होता है जो थर्मो इस्टेट डोड स्विच और यह जो बल्व है यह फ्रीज में सबसे आगे लगते हैं जहाँ पे जैसे कि हम दरवाजा जब खोलते हैं तो वहाँ पे इसका प्रियोग किया गया होता है और बाकी के जैसे कि compressor ILP और जो relay होते है यह फिरिज के पीछे होते है यानि compressor जो charging के पीछे सबसे नीचे लगा होता है वहाँ पर होते हैं तो जो आगे thermostat door switch और bulb है वहाँ से तीनों एक जगा होने के कारणूवहाँ से बाहर जो तार निकलते है वह तीन तार निकलते जिसमें एक thermostat का in होता है एक out होता है और एक बलबका होता है ति यह इसमें कौन सा in है कौन सा out है और कौन सा बलबका है यह हम कैसे पता करेंगे जैसे कि यहां तो साब साब दिखाई दे रहा है जैसा कि यह चीतर है लेकिन जब फ्रीज में देखेंगे ति यह जो यह चीजे सा आउट है और कौन सा बल्बका है जैसे कि अगर इसमें माली कि अगर आपको पता नहीं है और आपको लगता है कि नहीं हम अगर किसी में जोड़ देते हैं तो क्या फरक पड़ता है जैसे न्यूटल और फेस की वाइरिंग के साथ तो जैसा कि वाइरिंग का नियम हमारा यह कि निवटल के वायर को thermostat के किसी एक पॉईंट में जोड़ते हैं जिस पॉईंट में जोड़ें उसी से ड्र 250 चो दोसिक का अगला बल्ब को और बल्ब का आगला ऐसा हो सकता है कि तीनो तार तीन कलर के हो लेकिन ये तीनो एक कलर के भी हो सकते हैं तीनो तीन कलर के भी हो सकते हैं जबके हम कलर से नहीं पहचान सकते किसमें कौन है या तो इसका एक थोड़ा सा ये उपाय कि आगे के डखकन को जो ये वापरेटर या थर्म डोर स्विच और चेक कर सकते हैं बीना देखें आसानी से चेक कर सकते हैं कि इसमें कौन सा इन कौन सा आउट है तो उनी सब के बारे में यहाँ पर आज हम विस्तार से जानेंगे तो स्वागत है आपका हमारे चैनल यहाँ पर सबसे पहले आपको हम बताते हैं देखें कि इसके वायरों को चेक करना है इससे सबसे पहले इन तीनों वायरों में हम यह वायर चेक करेंगे कि इसमें बल्ब का वायर कौन सा अगर बल्ब का वायर हमें नहीं पता चलता है जैसे कि माल लिए कि आपने गलती सी है न तूरे मोटर जो है वो जदि साथ हो जाएगा पूरी तरह से वाय जो बरस्ट हो जाएगा जल जाएगा इसको चेक करना जरूरीगा शुरूरी है चेक करने लिए सबसे पहले करना क्या है इस में देखे पहली कंडिंश na सबसे पहले checking में यह है कि सर्व प्रतम thermostat को on करेंगे यानि जो thermostat switch है इसको on करेंगे on करने का मतलब क्या होता इसको चालू करेंगे और जब हम thermostat switch को चालू करेंगे यह देखे एक point से दूसरे point तक light को out करने लगता है पहले thermostat को on करना है और series का एक bulb लेना जैसे कि एक bulb लेना है series का यह bulb रहेगा कैसे series कैसे होता है जानते है neutral और फेस अगर दोनों तार दे दिया जब बल्ब में तो यह जलने लगता है और यह दोनों तारों को अगर यहां पर रोक लिया जाए तो यह series बनता है अगर इन दोनों तारों को हम टच कराएंगे तो यह बल बज़े लेगा यह series है इसको करना क्या है सबसे पहले series के एक तार को यह जो freeze के पीछे तीनों वायर है सबसे पहले आपने क्या किया है यहाँ पर thermostat को on करेंगे door switch को off करेंगे off का मतलब होगे दरवाजे को बंद कर देना है आपको या door switch को ऐसे नोब को दबाना है और thermostat को on करना है और उसके बाद series के एक तार को thermostat के किसी एलिया जो तीनों वायर है series के दोनों तारों से freeze के पीछे तीनों वायरों को बारी बारी से चेक करेंगे तो series के दोनों तारों से freeze के पीछे तीनों वायरों को बारी बारी से चेक करेंगे इस अवस्था में देखेंगे कि series का बल्ब किसी दो वायरों पर ही जलेगा जैसे के अगर आपको लगता है पहले एक तारों हम यहां रख देते हैं और दूसरे को दूसरे पर रख देते हैं यहां से बल्ब जलेगा नहीं जलेगा तो series का बल्ब जलेगा क्योंकि यह thermostat on है और spring के दौर light वापस लोटके वापस आएगी तो सबसे पहले thermostat को on करना है door switch को off करना है और series के दोनों तारों से freeze के तीनों वायरों को बारी बारी से चेक करेंगे इस अवस्था में series का बल्ब किसी दो वायरों पर जलना चाहिए इस अवस्था में series का बल्ब किसी दो वायरों पर जलेगा और जिन दोनों पर जलेगा उन दोनों वायरों को छोड़कर जो बचा हुआ तीसरा वायर होगा वो होगा हमारा बल्ब का इससे हमें यह पता चले तो किसी दो वायरों पर बल्ब जलेगा, जिन दोनों पर जलेगा, उन दोनों को छोड़ कर बचा हुआ तीसरा बल्ब का होगा, जब हमें एक तारा कर इसमें माल लीजिए, बल्ब का पता चली जा रहा है, कि हाँ यह बल्ब का है, तो हम इसमें गट्टी लगा करके ऐसे थर्मोस्टेट का IN, और एक होता है थर्मोस्टेट का आउट, तो जो IN होता है और Aउट कौन सा होता है इसको भी जानना जरूरी है, क्योंकि जैसा कि जानते हैं, इन वाले पॉ Jinping में हम न्यूंट्र की सप्लाई देते है, और आउट करवा करके हम OLP को लेके जाते हैं, तो OUT आउट कौन सा है कौन सा तार OLP में जाएगा इसको भी चेक करना पड़ेगा अगर OLP वाला पॉइंट चेक करना चाहते हैं तो उसके लिए क्या करना होगा कि अब यहाँ पे कि सबसे पहले यहाँ पे जो thermostat on था उसे off कर देना है और door switch जो off थी उसको on कर देना है मतलब जो on था उसे off कर देना है और जो off था उसे on कर देना है तो सबसे पहले यहाँ पे thermostat को off कर देंगे और दरवाजे को खोल देंगे उसके बाद क्या करना है उसके बाद series के एक तार को bulb वाले पर रखेंगे और दूसरे तार से बचे हुए दोनों वायरों को बारी बारी से चेक करेंगे जब बचे हुए दोनों वायरों को बारी बारी से चेक करेंगे न तो इस अवस्था में सीरीज का बलब इन दोनों में से किसी एक पर जलेगा जैसे देखे क्यों जलेगा अगर आप इस पे रखते हैं इधर आउट वाले पे तो series का bulbन नहीं जलेगा क्यों क्यों कि यहाँ से यह जो thermo state है न यह off है जबकि light को out नहीं करेगा इसलिए thermo state के out वाले point में light नहीं जाएगी इसलिए किसी एक में जलेगा और जिसमें जलेगा वो point होगा thermostat का in और जिसमें bulb नहीं जलेगा वो होगा out तो out जब हमें पता चल जाएगा उसकी supply जो तीया जाएगा उसकी जो wiring किया जाएगा वो OALP में किया जाएगा और जो in वाला point है उसमें neutral दीया जाएगा और जो बल्ब वाला पॉइंट है उसमें फेश दिया जगत है इस प्रकार से फ्रीज के तीनो वायरों को हम बारी बारी से चेक कर सकते हैं जिन दोनों पे जलेगा उन दोनों को छोड़कर बचा हुआ तीसरा वायरों बल्ब का होगा जब हमें बल्ब कन्फर्म हो जाए तो जो आफ था उसे आउन था उसे आफ कर देना है यानि कि थर्मो इस्टेट को आउन आफ और डोर स्विच को आउन यानि दर्वाजे को खोल उसके बाद सीरीज के एक तार को बल्ब वाले पे रखेंगे और दोसरे तार से बचे हुए दोनों पे बारी बारी से चेक करेंगे इस अवस्था में सीरीज का बल्ब किसी एक पर जलेगा और जिसपे जलेगा वो थर्मो इस्टेट का इन होगा और जिसपे बल्ब नहीं ज चलेगा वो थर्मो इस्टेट का आउट होगा तो इस प्रकार से फ्रीज के पीछे तीन वायरों को आसानी से चेक करके पूरी वायरिंग कर सकते हैं